मैं doctor Supriya Puranik, test tube baby consultant and practising obstetric and gynaecology since last twenty years. इस वीडियो में हम जानने वाले हैं प्रेगनेंसी के दौरान बालों को कलर करना, हेयर डाई करना कितना सुरक्षित होता है। प्रेगनेंसी के दौरान हमें हमें ये ध्यान रखना है कि हमारी हरकतों की वजह से बेबी को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। आजकल बढ़ती उम्र में गर्भधारणा, जॉब का प्रेशर, स्ट्रेस, टेंशन, हमारा गलत प्रकार का खान पान, इन सारी चीज़ों से हमारे बाल जल्दी सफ़ेद होना शुरू हो गया है। और आजकल कभी-कभी फंक्शन के लिए, कभी रस्म के लिए हम हमारे बालों को कलर करना चाहते हैं, थोड़ा अलग लुक के लिए हम थोड़े हाइलाइट्स करना चाहते हैं, लेकिन हमारे मन में ये प्रश्न रहता है कि क्या ये हेयर कलर करना हमारे शिशु के लिए सुरक्षित है? क्योंकि जो बाजार में हेयर डाई मिलते हैं उन हेयर डाइज में कभी-कभी टॉक्सिक केमिकल रहने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। आजकल वो टॉक्सिक केमिकल की मात्रा बहुत ही कम हो गई है, लेकिन कभी-कभी हम जब कभी हल्का प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो ये टॉक्सिन्स ज़्यादा रहने के चांसेस रहते हैं और ऐसे प्रोडक्ट्स यूज़ करना कभी-कभी बेबी के लिए खतरा हो सकते हैं। एक स्टडी में दिखाया गया है पहले तीन महीने में बार-बार बालों को कलर करने से उसमें जो टॉक्सिक केमिकल्स रहते हैं इसकी वजह से बेबी पे असर हो जाता है। कभी-कभी वो टॉक्सिक केमिकल्स हमारे स्किन के थ्रू बेबी की तरफ जाते हैं, कभी-कभी वो टॉक्सिक केमिकल सूंघने से हमारे ब्लड में उतर जाते हुए वो बेबी बेबी की तरफ जाते हैं और इससे अबॉर्शन की रिस्क बढ़ जाती है। कभी-कभी पहले तिमाही में यूज़ करने के बाद बेबी के आईज पे अफेक्ट हो जाता है और पैदाइशी कैटरेक्ट होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। एक स्टडी में ये भी दिखाया गया है कि ये टॉक्सिक केमिकल्स की वजह से बेबी के ब्रेन में थोड़े चेंजेस हो जाते हैं और बेबी के पहले साल के अंदर बेबी को न्यूरोब्लास्टोमा नाम का एक ट्यूमर ब्रेन में होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन ये सारे एग्जाम्पल्स हैं, ये बहुत ही एक्सट्रीम सिचुएशन के एग्जाम्पल्स हैं। जब हम गलत टाइप का प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं, हम बार-बार इस्तेमाल करते हैं और बेबी के जब ऑर्गन्स और बॉडी के पार्ट्स जब तैयार होते हैं पहले तिमाही में, उस टाइम हम ये गलत प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो इसकी रिस्क बढ़ जाती है। और एक स्टडी में ऐसा भी देखा गया है जो हेयर ड्रेसर ज़्यादा घंटे, मिसाल के तौर पे देखा जाए तो 40 आवर्स इन अ वीक हम से भी ज़्यादा काम हेयर ड्रेसिंग का करते हैं तो उनके प्रेगनेंसी में अबॉर्शन की रिस्क थोड़ी बढ़ जाती है। और ऐसे भी देखा गया है कि हेयर डाइज में कभी-कभी अमोनिया नाम का एक तत्व रहता है और ये अमोनिया अपने सांसों के थ्रू बेबी की तरफ जा सकता है और ये ammonia is toxic to the baby. तो यूजुअली अमोनिया कंटेनिंग डाई हमें प्रेगनेंसी में नहीं यूज़ करनी चाहिए। और वैसे भी प्रेगनेंसी में हमारी बॉडी सेंसिटिव हो जाती है, ये हेयर डाइज की वजह से थोड़ा ईचिंग होना, थोड़ा रैश होना, कभी दाने उभर आना, आँखों की जलन, इस टाइप के भी कॉम्प्लिकेशंस हमें ज़्यादा दिखाई देते हैं। तो आइए हम जानते हैं प्रेगनेंसी के दौरान हमें हेयर कलर करना है, कुछ फंक्शन के लिए हमें हाईलाइट करने हैं, हमारा ग्रे हेयर का कवरेज करना है, तो हमें कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए। यूजुअली जब हम प्रेगनेंसी में हेयर डाई करते हैं तो सस्ता सस्ते प्रोडक्ट का बिल्कुल नहीं इस्तेमाल करना, जिनमें टॉक्सिक केमिकल्स रहने के चांसेस ज़्यादा ज़्यादा रहते हैं। यूजुअली प्रेगनेंसी में जो हम हेयर डाई यूज़ करने वाले हैं वो अच्छी तरह से परखिए, उस पर जो इंस्ट्रक्शन दी हुई है वो अच्छी तरह से आप जान लीजिए, वो अमोनिया फ्री होनी चाहिए और ये अच्छे क्वालिटी के, अच्छे ब्रांड के होने चाहिए। जब प्रेगनेंसी में हम डाई करना चाहते हैं तो यूजुअली फर्स्ट थ्री मंथ्स में डाई करना अवॉइड कर दीजिए। हेयर डाई लगाने वक्त प्रेगनेंसी में कंपलसरी ग्लोव्स का पहनना ज़रूरी है, क्योंकि हमारे स्किन के थ्रू ये केमिकल्स हमारे बॉडी में नहीं जाने चाहिए। जब हम हेयर डाई अप्लाई करते हैं तब यूजुअली खाने पीने के लिए मना करते हैं। कभी-कभी हमारे खाने के साथ, पीने के साथ कुछ हद तक वो हेयर डाई की मात्रा अंदर जाने के भी चांसेस रहते हैं। जब प्रेगनेंसी के दौरान हम हेयर डाई करते हैं तो हेयर डाई हमें कम से कम टाइम तक ही बालों को अप्लाई करना चाहिए, लगभग 15 से 20 मिनट तक ही रखना और वो फिर अच्छी तरह से धोना चाहिए। और जो हेयर ड्रेसर्स है जो लंबी टाइम के लिए अपने सैलून में काम करते हैं उनके लिए कुछ चीज़ों का ध्यान देना ज़रूरी है। वो है आपका सैलून ये अच्छा वेल वेंटिलेटेड होना चाहिए, बाहर की फ्रेश हवा अंदर आ जानी चाहिए। तो ये जो गंध जो हेयर डाई से निकलता है वो आपने कम से कम आप, आपकी सांस के अंदर जाना चाहिए।
दूसरी बात है, आप यूजुअली ट्रीटमेंट करते वक्त मास्क पहन लेना है आपको, आपको ग्लोव्स अच्छी तरह से पहनने होंगे और आपको ये काम करते वक्त खाना पीना अवॉइड करना है। तो इस वीडियो में हमने जान लिया हेयर डाई करना प्रेगनेंसी में सेफ है क्या और हेयर डाई करने वक्त हमें क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए। तो इस विषय में आपको कुछ शंकाएं रहेगी, कुछ प्रश्न रहेंगे तो आप हमें ज़रूर ईमेल कर दीजिए। Thank you.